वाहे गुरुजी का खलसा वाहे गुरुजी की फते गुरु प्यारे गुरु स्वारी पर्मसतकार जोक्सा संग्जीयों आज दास मुक्ति नमा गरंथ दा जो अखीर लापा आगवा आप सारियं संगतना संजा करदा है देखो दसमेश पिता मरे दस देखा कि अगर कोई पराणी अपना सरीर शट जबे अकाल चलाना कर जबे कि इन्दे उदा बहुता शोक नहीं करना चाहिए था हाँ अगर कोई करीबी या अगर उन उस टेम बराग होंदा है जा जाधार होंदा है ते कि इन्दे फिर उन्वी ज उस नवेकर ना चाहिए झाहिए पाई ए समय रोण दा है पाई यह समय गर बाणी होंदा ते बाणी भी भाणी स्केज नवेतर गीफिरी प्राणी जबेश्ये आ जड़ें स्याज पाठ एज पाठ तत्रपठ पाठश पाठभार आप मिलके करे या एक डूह जडी गरांति स करेंगा और रखे ते उनना दे पस्तों सैज पाठ सर्बन करें ते सैज पाठ सर्बन कानतों बाद ओस मृत का प्राणी दे पर थाए रोज रात नो गुरू कथा गुरू बचार सत संगत जरूर करें जेदा जड़ा लाब हैगा ओ मृतक आत्मा तक जरूर पहुंचदा हैगा ते ओ आत्मा नो फिर शांती प्राफ्त हों दे जाएगा अगला बचन मृतक दा है कि अगर किसे भी तर्म ग्रांत दे बिच्छा अगर कोई चीज कल्यान कारी हैगी है किंदी ओ जरूर ले लेनी चाहिएगी है वो चीज जड़ी सरेक दा कल्यान कर दिया उसनों ग्राण कर चाहिएगा ते जड़ी चीज जड़ी है वो किसे दा कल्यान नी कर सकती किंदी उसनों बेशक शट देओ पर किसे भी तर्म दे गरांत दा नरादर ना करो सो अगला बचन दा समपाश्यादा हैगा कि जो तो पराणी स्रीर शट जान दा हैगा जे जियों कहलों कि अगर किसे लड़के दा पिता स्रीर शट गया ते अगर वो सिख लड़का हैगा ते किंदी फ़ाई वो स्टेम में कोई भी कहे किंदी जड़ा सिख लड़का हैगा वो अपना कदी भी सर्दा मुननना नाग क्योंकि जड़ी केस हैगे एक गुरू दी मौर हैगिया इस गाल तो जड़ ते वो भी सामा हुगा जदो गुरू अपने सेख नो पहचान के ते उनों केसां तो फड़के उना नरका तो वार कट देंगे सो अगला बचन दसम पाश्चादा हैगा कि सेख दूसरे सिखांदे ज़ा अपने केसांदे जिनने भी रूम है गया ज़ा जो बाल केस है गया इना केसांदा सनमान इस तरह करे जिमें असिंत सावशेरी कुरू गरांसा मरदा सनमान कर दे इस तरह सेख लेड़ा है न वो सेख जड़ा है न उते ज़्यादा लगा बना रख हां क्योंकि संसार दे बेच रहना है गा पर एस मरजादा बेच यह भी दस्या गया है कि यहोजे जड़े सेर गोम हो हाना उना देना परीद नहीं रखनी चाहिए उना तो अपने आपनों एक पास से रखना चाहिए गा य क्योंकि गर्मानी दा फर्माने के बासनकार उपर सी तो कुछ लागे दागे कि अगर किसे बरतन दे बेच चालक लगी यह न उस बरतन शोन दे ना लेकिन दे थोड़ी बहुती कालक जड़ी यह न उह थानू लागे जाएं दिया इस करके मरजने क्या है गा कि जड़े सेर को महें गया उना तो अपने अपने हमेशां दूर रखे सो अगला बचन मरणदा हैगा कि सेख कोई भी हना कारज कांतों पहला गुरू दे बेच अपना पूरा प्रोसाज जितावे ते उस कारज दे परती गुरू जी दे अगे हना अरदास करे बेंती करे किसे भी कारज दे वास्ते गुरू देगे अरदास करने सेख वास्ते बहुत जरूरी है तान जो जड़ा कारज हैगा उस सफलता पूर बग पूरा हो सके तो अगला बचन मरणदा है कि सेख किसे भी तुर्क दे उते हना वो प्रोसा ना करे इस सेख दे वास्ते बहुत जरूरी हैगा क्यों कि कि जड़े तुर्क हेगे या, उना दे ना लड़ाया पर प्रोसा जड़ा हना, उस सिखनो कदी भी मेंगा पैस सकता हैगा, क्योंकि गर्माणी चाहिए कि हिंदू बना तुर्क हो करना, इस करके जड़े तुर्क सुहाँ खाके अपना प्यार ज़तों दे या, उना दे तब ब पास्ते जरूरी हैगा, जि मैं प्रातन समय दे बेच, जड़िया रूहा, चाहिए किसे भी तरमदिया होना, रब दे ना रंगिया जा दिया, सारे जड़े सेख सरदार सी, उना रूहा दा, उना प्राणिया दा, हमेशा सतकार रख दे सेगे, सो अगला बज़ नमारा दा है कि गुरू दा सेख सबतों पहलना, अगर उने बिदया पढ़नी है, तो गुर्म की बिदया पढ़े, पहलना अपनी जड़ी मात पाशा है गिया, उपढ़े, उस पनी मात पाशा दा पूरा ज्यान हासल करे, अपनी मात पाशा दा जिनने भी गरन्त होा, उना गरन्तनों पर अपने मात पाशा दे पड़े गरंथा दे बैच उदी जड़ी नहीं है गिया जाद मजबूत होगी फिर उसेख जड़ा हना फिर किते ने डोल सकता वो अपने तर्म दे बैच फिर पकार होगा सो अगला बचन मारेदा हैगा कि जनमतों लेके मौत तक जीवन दे बच बहुत सारियां पुला हो जानिया इस करके सिखनों एह हदयाती कीती गई कि समय समय ते सेख जड़े या वो कड़ा पर शादी दे करों ते पुलां बख्शोन वास दे किसे अरदासी सेख जड़े तो कि ना किसे आश्रम देरी तीनों मनने ना किसे देवी देवते नों पूझे सेख शवद दा पजारी हैगा सेख दी परी ते शवद दे नाड हैगा ते गुरू दे शवदे बच सेख अपनी सुर्त नों टकावे शवद नों गुरू करके मनने तो फिर सेख जड़ा है ना अप दा शास्तनानों मन देया, उना दी मनावते चल देया, सिक एहुजे इड़े साधु संथ है कि उना दा सतकार करे, उना दुख न दवे, ते ना ही एहुजे इड़े साधु संथ है, उना दा कदे मुखाल अड़ावे, सो अगला बचन मरद है कि जेड़े सेख गुरू तो बेमिक हो जान देया, उस साधा ही अपने जीवन देचरों देया, कमल़ां देया, ते उना दे जीवन देच साधा दोख खरें देया, इस करके सेख दा प्रेम गुरू दे शब्द दे नाड़ होवे, ते जेड़े सेख गुरुदी सिख्यानों सुनके अपने हिर्दे दे बिचे तारने करें। सो अगला बचनता संपाशादा है गा कि जेडे सिख्या अपनी रैत बैदे बिचे पूरे होनगे, पके रैनगे, रैनी रहे, सोई सिख्य मेरा, ओ सह मैं उसका चीरा, एहुजे सिख्यानों आसी। क्योंके सारे जिनने भी देवी देवते है गया, ये सब वाहिगरु दे काल दे विचे उन्दे आ, पाव किया, कि हरेक दा जड़ा है जन्मते मौत है, पर सिख्य नों ऐसा अस्थान मुड़ूगा, जिस अस्थान वसी अकाल कें दे आ, जड़ा मौत तो रैत होगा, सदी भ दे चरना दे वेचे साथ चतना दे वन के ही सदा वास्थे परमेशर दे नड़ जुड़े रहेंगे, सब अगला बचन मारा ज़ा हैगा, कि जड़े पराने सेंग सेगे, परातन सेंग सी, वो मुक्ती नमा गरंथ नों अपने मुझवानी कंठ करके, उन्दा ज्याब कर दे ह इस गरंथ दा पाठ करके, तो फिर मुक्सर साब जाके इशनान कर दे हूंदी सी, उत्थे चाड़ी चाड़ी दिन इस शवदा अव्यास कर दे हूंदी सी, तो इस तरह जड़े गुर्शे को मुक्ती नमें गरंथ दा एस विदी बदान जा प्रीत नड़ अपने जीवन दे इस तरह पाठ कर दे सी, उनना दे जड़ी चरासी है, वो ता सैज दे विदी इकटी जान दे सी, पर एहो जे गुर्शे को परमेशर परमातमा देना प्यद हो जान दे सी, क्योंके संसारी जड़ी जीव है गया, उ हमेशा कर्म जाल दे विदी फसे रेंदे जा, पर वाही ग जीवन कर्म जाल दे विचों कटके गुरू देना जोड़ सकदा है गा, तो उसनो सत चेतना दे जीवन परदान कर सकदा है, तो दास इतने ही सरल बचन मुक्ती नामें दे, आप सारिया संगताना संजा करदा हो या, खिमा दा जाच को आजी, हुईया ब्यांत पुलना चुक वाहि गुरू जी की फत्य है